जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे प्रारंभ बैच में, जिसमें हम टीजीटी पटवारी और अग्निवीर की तैयारी करवा रहे हैं और हमारे ऑनलाइन बैचेस में भी चल रहे हैं, तो उनमें भी स्वागत है आपका ऑनलाइन बैचेस के लिए भी। तो आज जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम प्रसिद्ध पुस्तकें और उनके लेखक। तो प्रसिद्ध जितने भी व्यक्ति हमारे रहे हैं उन उनके द्वारा लिखी गई पुस्तकें और कौन क्या-क्या लिखी हैं या कौन-कौन सी उन्होंने लिखी हैं, तो उसके बारे में हम जो हैं वन बाय वन अब स्टडी करेंगे। तो कंटिन्यू करते हैं हम क्लास को। <clears throat> सबसे पहले हमारे पास आता है पंचतंत्र। पंचतंत्र के लेखक कौन हैं? तो पंचतंत्र के जो लेखक हैं उनका क्या नाम है? तो पंचतंत्र के जो लेखक हैं उनका क्या नाम है? सभी स्क्रीन पे साथ-साथ में नोट भी कर सकते हैं, विष्णु शर्मा। तो पंचतंत्र के लेखक जो हैं वो कौन हैं? विष्णु शर्मा। तो इसका ये करेक्ट आंसर रहेगा, विष्णु शर्मा जो है वो करेक्ट हल जो है वो रहेगा। नेक्स्ट आ जाता है मृच्छकटिकम पुस्तक जो है के लेखक कौन है? तो मृच्छकटिकम पुस्तक के लेखक कौन है? शूद्रक। कौन है? शूद्रक। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के व्यू से, क्योंकि ये जो जितने भी क्वेश्चंस हैं ये आए हुए हैं और हमने जो उठाए हैं प्रीवियस ईयर के एग्जाम से, तो आप इनको लर्न करके जाएँ अपने एग्जाम में जाने से पहले। इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट हल रहेगा मैगस्थनीज। इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? तो मैगस्थनीज जो हैं वो इंडिका पुस्तक के लेखक हैं। चार नंबर आ जाता है प्रेम वाटिका पुस्तक के लेखक कौन है? रस खान। जो प्रेम वाटिका पुस्तक है ये किसके द्वारा रचित या लिखी गई है? तो इसका करेक्ट हल रहेगा वो रहेगा रस खान के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट आ जाता है हमारा कामसूत्र। तो कामसूत्र पुस्तक जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका करेक्ट हल है वात्स्यायन। वात्स्यायन के द्वारा जो है ये हमारी पुस्तक जो है वो लिखी गई है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस के पुस्तक के लेखक कौन है? मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? तो आंसर है विशाखा या विशाख दत्त। करेक्ट हल रहेगा वो है विशाख दत्त जो हैं वो मुद्रा राक्षस के जो हैं वो लेखक हैं। नेक्स्ट आ जाता है।
अष्टाध्यायी, अष्टाध्यायी के लेखक कौन हैं? तो अष्टाध्यायी के लेखक कौन हैं? वो हैं पाणिनि। तो इसका आंसर रहेगा पाणिनि। नेक्स्ट आ जाता है हमारा बुद्ध चरित। तो बुद्ध चरित के लेखक कौन हैं? तो आंसर आ जाता है बुद्ध चरित के लेखक अश्वघोष। करेक्ट आंसर रहेगा अश्वघोष। क्या रहेगा? अश्वघोष जो है वो इसके बुद्ध चरित के लेखक हैं। नेक्स्ट आगे चलते हैं, कादम्बरी पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो कादम्बरी पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका आंसर रहेगा बाण भट्ट। जो कादम्बरी पुस्तक है वो बाण भट्ट के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा लिखी गई है? बाण भट्ट के द्वारा लिखी गई है। साथ साथ में नोट कर लीजिए तो आपको ये बहुत अच्छा रहेगा। सत्यार्थ प्रकाश, सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो सत्यार्थ प्रकाश जो पुस्तक है उसके लेखक जो हैं वो दयानंद सरस्वती हैं। दयानंद सरस्वती जो हैं सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट सवाल आता है शाहनामा। तो शाहनामा पुस्तक के लेखक कौन हैं? फिरदौसी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। राज तरंगिनी, राज तरंगिनी पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका हल रहेगा कलहण। कलहण के द्वारा जो है वो राज तरंगिनी पुस्तक जो है वो लिखी गई है। अगला सवाल आता है नाट्यशास्त्र। नाट्यशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है भरतमुनि। तो नाट्यशास्त्र पुस्तक जो है वो भरतमुनि के द्वारा लिखी गई है। अर्थशास्त्र के लेखक कौन हैं? तो अर्थशास्त्र जो पुस्तक है इसके लेखक हैं कौटिल्य, जिनका नाम जो है विष्णुगुप्त, और साथ में कौटिल्य और के नाम से भी जाना जाता है और साथ में ही चाणक्य के नाम से भी जाना जाता है। और चाणक्य जो थे वो समुद्रगुप्त मौर्य, सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य के जो हैं वो क्या थे? <clears throat> उनके गुरु भी थे, जो उनके दरबार में ही रहते थे। नेक्स्ट आ जाता है गीत गोविंद की पुस्तक के लेखक कौन है? गीत गोविंद पुस्तक के लेखक कौन है? तो गीत गोविंद पुस्तक के लेखक जो हैं वो जयदेव हैं। गीत गोविंद पुस्तक के लेखक कौन है? जयदेव।
नेक्स्ट आ जाता है गुरु ग्रंथ साहिब। गुरु ग्रंथ साहिब पुस्तक के लेखक कौन है? तो गुरु ग्रंथ साहिब जो पुस्तक है वो किनके द्वारा रचित है? तो गुरु ग्रंथ साहिब जो हैं वो गुरु अर्जुन देव के द्वारा जो है लिखी गई पुस्तक है। गुरु अर्जुन देव के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। इसके आगे के हैं गीता रहस्य। गीता रहस्य किसकी पुस्तक है? तो गीता रहस्य जो है वो किसकी पुस्तक है? बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक के द्वारा जो है गीता रहस्य पुस्तक लिखी गई है। नेक्स्ट आ जाता है हमारी पुस्तक का नाम नील दर्पण। नील दर्पण पुस्तक के लेखक कौन है? तो आंसर है इसका दीन बंधु मित्र। दीन बंधु मित्र जो है वो इसका करेक्ट हल रहेगा। नेक्स्ट आ जाता है बीजक पुस्तक के लेखक कौन है? कबीर दास। तो कबीर दास जो हैं बीजक पुस्तक के लेखक हैं। तो बीजक पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर रहेगा इसका वो रहेगा कबीर दास। कबीर दास जो हैं बीजक पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट आ जाता है हमारा किताब उल हिंद। किताब उल हिंद पुस्तक के लेखक कौन है? अल्बरूनी। अल्बरूनी जो हैं वो किताब उल हिंद पुस्तक के लेखक हैं। साहित्य लहरी और सुंदर सार, सुरसार पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये हमारे टैट के लिए एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। साहित्य लहरी पुस्तक और सुरसागर पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा सूरदास। सूरदास ये हिंदी के लेखक हैं। देवदास, देवदास उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो देवदास जो हैं ये पुस्तक जो लिखी गई है ये लिखी गई है शरत चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा। शरत चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखी गई है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। गोदान बहुत बार पूछा गया है, गोदान के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा गोदान के लेखक कौन है? तो गोदान के लेखक जो हैं वो हैं मुंशी प्रेमचंद। इन्हीं के द्वारा जो है प्रेम पच्चीसी भी लिखी गई है और <coughs> बहुत से एग्जाम्स में जो है मैक्सिममली गोदान के जो लेखक हैं वो बहुत ज़्यादा बार पूछे गए हैं। नेक्स्ट आ जाता है गीता रहस्य पुस्तक के लेखक कौन है? तो गीता रहस्य के पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा वो है लोकमान्य तिलक या बाल गंग-, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जो है इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट आ जाता है गीतांजलि पुस्तक के लेखक कौन है? तो गीतांजलि पुस्तक के जो लेखक हैं वो हैं रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा जो है गीतांजलि पुस्तक लिखी है। चित्रा, ये भी एक उपन्यास है। चित्रा उपन्यास जो है वो किसके द्वारा जो है वो लिखा गया है? तो चित्रा उपन्यास जो है वो रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। अगला है भारत भारती पुस्तक के लेखक कौन है? तो भारत भारती पुस्तक के जो लेखक हैं वो हैं मैथिली शरण गुप्त। क्या आंसर रहेगा? मैथिली शरण गुप्त। मैथिली शरण गुप्त जो हैं वो इसका करेक्ट आंसर रहेगा। अगले सवाल की तरफ हम चलते हैं। लोलैंड, लोलैंड पुस्तक के लेखक कौन है? झुम्पा लाहिड़ी। झुम्पा लाहिड़ी जो हैं वो इसका करेक्ट हल रहेगा। Romancing with the life, romancing with the life पुस्तक के लेखक कौन है? तो उसका आंसर है देवानंद। तो देवानंद थे, इनके द्वारा जो रचित पुस्तक है उसका नाम क्या था? रोमांसिंग विद द लाइफ। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। ये हमारी पुस्तकों से जुड़े हुए क्वेश्चंस हैं जो कि कॉम्पिटिटिव में के हिसाब से जो है बहुत बार पूछे गए हैं। 49 डेज पुस्तक के लेखक कौन है? तो 49 डेज पुस्तक के जो लेखक हैं नाम है अमृता प्रीतम। अमृता प्रीतम द्वारा जो है ये लिखी गई है। दी गाइड और मालगुडी डेज मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है Defence के एग्जाम्स के लिए और टेट के एग्जाम्स के लिए भी रहता है। पटवारी में ये क्वेश्चन नहीं आते हैं <clears throat> पर टेट के लिए और Defence एग्जाम्स में अग्निवीर के में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है। तो पुस्तक लेखक हैं आर के नारायण। तो द गाइड किताब किसने लिखी है? आर के नारायण द्वारा जो है वो लिखी गई है।
अगला सवाल आ जाता है train to Pakistan. Train to Pakistan पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर आएगा खुशवंत सिंह। खुशवंत सिंह जो है वो इसका करेक्ट आंसर रहने वाला है। तो खुशवंत सिंह जो है उन्होंने ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक लिखी है। My experiment with the truth, my experiment with the truth पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है महात्मा गांधी। तो ट्रेन वाला क्वेश्चन आए तो खुशवंत सिंह और एक्सपेरिमेंट विद द ट्रूथ आए तो महात्मा गांधी। इन्हीं के द्वारा हिंद स्वराज, हिंद स्वराज पुस्तक भी लिखी गई है। तो हिंद स्वराज पुस्तक जो लिखी गई है वो भी महात्मा गांधी के द्वारा लिखी गई है। इंडिया डिवाइडेंड, इंडिया डिवाइडेंड पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आंसर रहेगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है वो करेक्ट आंसर रहने वाला है। अनहैप्पी इंडिया, अनहैप्पी इंडिया पुस्तक किसने लिखी? लाला लाजपत राय। तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा लाला लाजपत राय। अगला सवाल है discovery of India, discovery of India पुस्तक के लेखक कौन है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हैं डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक लिखने वाले हैं या लेखक हैं <clears throat> जिन्होंने डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक लिखी है। मैं ये कहूँगा आपको कि इन पुस्तकों को आप जो है नोट कर लीजिए और ये पुस्तकें और लेखक जो हैं एक ना एक आपके एग्जाम में जो है वो आने वाला है, तो साथ-साथ में नोट करेंगे तो आपको लाभ होगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। विश्व इतिहास की झलक के लेखक कौन है? जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू जो हैं विश्व इतिहास की झलक के लेखक हैं। ब्रोकन विंग, ब्रोकन विंग पुस्तक के लेखक कौन है? तो आंसर रहेगा सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है वो है broken wing. The guide of small things, the guide of small thing पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आंसर रहेगा अरुंधति राय। अरुंधति राय जो है इसका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला सवाल है एशिया ड्रामा, एशिया ड्रामा के जो पुस्तक है के लेखक कौन है? तो गुनार्ड, गुनार मिर्डल जो है वो इसका करेक्ट आंसर रहेगा। वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? तो वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक के लेखक एडम स्मिथ हैं। कौन है? Adam Smith. कुली पुस्तक किसने लिखी?
कुली पुस्तक किसने लिखी? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा मुल्क राज आनंद। मुल्क राज आनंद जो है वो इसका करेक्ट आंसर रहेगा। लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? अरविंद घोष। अरविंद घोष जो है वो इसका करेक्ट आंसर रहेगा। डिवाइन कॉमेडी, डिवाइन कॉमेडी पुस्तक के लेखक कौन हैं? डिवाइन कॉमेडी के पुस्तक के लेखक जो हैं वो हैं तांदे। तांदे इसका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है grammar of politics. Grammar of politics जो है वो पुस्तक किसने लिखी? तो ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स पुस्तक जो है वो लिखी है लॉस्की ने। किसने? लॉस्की। ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये किसने लिखी है? वो है ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक हैं लॉस्की। मीन कैप, मीन कैप पुस्तक के लेखक हैं हिटलर। क्या है? हिटलर। नेक्स्ट आ जाता है हिंदू सिविलाइजेशन। हिंदू सिविलाइजेशन पुस्तक जो है लिखी है जे एम बैरी। इसके द्वारा? जे एम बैरी के द्वारा। History of second world war पुस्तक के लेखक कौन हैं? History of second world war पुस्तक के लेखक कौन हैं? Winston Churchill. Winston Churchill. Narendra Modi, Narendra Modi and political biography पुस्तक के लिखे लेखक कौन है? तो एंडी मेरिनो जो हैं वो इसका करेक्ट आंसर रहेगा। सीजन एंड सोसाइटी पुस्तक के लेखक कौन है? तो सीजन एंड सोसाइटी के पुस्तक कौन है? हमीद अंसारी। जो हमीद अंसारी है वो इसका सही हल रहने वाला है। नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। ट्रू लाइफ, ट्रू लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? तो ट्रू लाइफ पुस्तक के जो लेखक हैं नाम है विक्रम सेठ। तो विक्रम सेठ के द्वारा जो है ट्रू लाइफ जो पुस्तक है वो लिखी गई है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। माय लाइफ स्ट्रगल, तो माय लाइफ स्ट्रगल जो पुस्तक है ये लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा आपका अब्दुल गफ्फार खान। अब्दुल गफ्फार खान जो हैं वो इसका करेक्ट आंसर रहेगा।
<clears throat> नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 53, wings of fire, wings of fire पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो विंग्स ऑफ फायर पुस्तक जो है वो ए पी जे अब्दुल कलाम आज़ाद के द्वारा जो है वो लिखी गई है। विंग्स ऑफ फायर पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो विंग्स ऑफ फायर पुस्तक जो है किसने लिखी है? वो लिखी है A P J Abdul Kalam Azad. Next आ जाता है इंटीग्रेट माइंड्स, इंटीग्रेटेड माइंड्स, तो इसका आंसर रहेगा वो है A P J Abdul Kalam, A P J Abdul Kalam. अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है, कई बार एग्जाम्स में पूछा भी गया है, India wins freedom, India wins freedom पुस्तक के लेखक कौन है? तो आंसर रहेगा मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, the story of my life, the story of my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा मोरारजी देसाई। तो मोरारजी देसाई जो है वो इसका सही हल रहेगा। मोरारजी देसाई जो है वो इसका क्या रहेगा? सही हल रहेगा। आगे की तरफ चलते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। दी प्रिंस, ठीक है, दी प्रिंस नामक, अ, की किसकी रचना है? तो वो है मिकियावली। इसकी है मिकियावली। और एक क्वेश्चन रह गया था 57, दास के कैपिटल, दास कैपिटल भी बोल सकते हैं, अ, लेखक कौन है? Karl Marx. दास कैपिटल के लेखक कौन है? Karl Marx. लास्ट सेशन आ गया इन पुस्तकों का। वॉर एंड पीस पुस्तक के लेखक कौन है? तो लियो टॉल्स्टॉय। लियो टॉल्स्टॉय जो हैं वो वॉर एंड पीस पुस्तक के लेखक हैं। A, a package to India जो है ई एम फॉस्टर के द्वारा लिखी गई। नेक्स्ट आ जाता है आपका my unforgettable memories, Mamata Banerjee.
अनफॉरगेटेबल, ठीक है, माई अनफॉरगेटेबल मेमोरीज जो है ममता बनर्जी के द्वारा लिखी गई है। हर्षचरित किसके द्वारा लिखी गई है? तो वो बाण भट्ट, बाण भट्ट के द्वारा लिखी गई है। अब नेक्स्ट हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे, जिसमें रहेगा भारत के प्रथम पुरुष, कि भारत के प्रथम पुरुष क्या क्या रहे हैं, कौन कौन रहे हैं। अब हम उनके बारे में वन बाय वन जो है जान लेते हैं। सबसे पहला सवाल, सवाल आता है कि भारत के प्रथम गवर्नर कौन थे? तो भारत के प्रथम गवर्नर थे लॉर्ड विलियम बेंटिंक। इसी प्रकार से भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? तो वायसराय थे लॉर्ड कैनिंग। इसका करेक्ट आंसर रहेगा। इसी प्रकार से भारत के अंतिम वायसराय, जब हमारा देश आजाद हो रहा था, ये उस वक्त की बात है, तो अंतिम इसलिए लिखा गया है, वायसराय थे लॉर्ड माउंटबेटन, लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर कौन थे? तो जो हमारे वायसराय अंतिम थे उन्हीं को ही जो है प्रथम गवर्नर बनाया गया, लॉर्ड माउंटबेटन को। और भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? यानी कि तो चक्रवर्ती राज गोपालाचारी, तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ऐसे ही भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के प्रथम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे वो पहले राष्ट्रपति थे। इसी प्रकार से अगला सवाल है भारत के प्रथम प्रधानमंत्री, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, यही हमारे पहले विदेश मंत्री भी रहे हैं, ये हमारे पहले विदेश मंत्री भी रहे हैं। नेक्स्ट आ जाता है भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? तो जाकिर हुसैन। और उपराष्ट्रपति कौन थे? सर्वपल्ली राधाकृष्णन, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इन्हीं के जन्मदिन पर जो है वो टीचर डे भी मनाया जाता है। अगला सवाल की तरफ चलते हैं, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री थे। अगला सवाल, भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री, तो भारत के पहले शिक्षा मंत्री जो थे वो मौलाना अब्दुल कलाम आजाद थे। मौलाना अब्दुल कलाम आजाद जो थे वो हमारे पहले शिक्षा मंत्री थे। नेक्स्ट आ जाता है।
भारतीय कैबिनेट के प्रथम स्वास्थ्य स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा राजकुमारी अमृत कौर। क्या आंसर रहेगा? राजकुमारी अमृत कौर जो थे वो हमारे पहले क्या थे? वो हमारे पहले स्वास्थ्य मंत्री थे। अगला सवाल है, भारत के पहले फील्ड मार्शल कौन थे? तो जनरल मानिक शाह। जनरल मानिक शाह जो थे वो भारत के पहले जो हैं वो फील्ड मार्शल थे। भारतीय सिविल सेवा में चुना गया प्रथम भारतीय कौन था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो थे वो पहले जो हैं भारतीय सिविल सेवा यानी कि यूपीएससी में चुने गए व्यक्ति थे। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। सर्वोच्च न्यायालय, भारतीय सर्वोच्च न्यायालय में का प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा न्यायमूर्ति हरिलाल जेकानिया। न्यायमूर्ति हरिलाल जेकानिया। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का प्रथम न्याय भारतीय अध्यक्ष कौन था? तो आंसर था डॉक्टर नागेंद्र सिंह। डॉक्टर नागेंद्र सिंह। इसी प्रकार से भारत का प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन था? तो गणेश वासुदेव मावलंकर, जिनको हम जीवी मावलंकर के नाम से भी जानते हैं। तो गणेश वासुदेव मावलंकर जो हैं वो भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष थे। इसी प्रकार से भारत का प्रथम चुनाव आयुक्त कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा सुकुमार सेन। सुकुमार सेन जो है वो इसका करेक्ट आंसर रहेगा। तो इसी प्रकार से जो है आपको जो हमारी क्लासेस हैं वो कंटिन्यू रहेंगी और आप इन क्लासेस को डेली टू डेली लगाइए और नोट करते रहें साथ साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।